सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकन को ज़रूर से दबाइए हमारी लेटेस्ट वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए। हेलो, हाय, सलाम, नमस्ते, आदाब। कैसे हैं आप सब लोग? आज हम बनाएंगे भिंडी फ्राई। और भिंडी फ्राई बनाने को तो बहुत ही आसान रेसिपी है, मगर अधिकतर लोगों की ये समस्या होती है कि उनकी भिंडी की सब्ज़ी काफ़ी चिपचिपी बनती है। तो ये वीडियो देखने के बाद में आपकी ये समस्या तो एकदम ख़त्म ही हो जाएगी और आगे से जब भी आप भिंडी बनाएंगे तो भिंडी आपकी हमेशा खिली-खिली बनेगी। तो आइए फटाफट से इस खिली-खिली भिंडी की सब्ज़ी को बनाना स्टार्ट करते हैं। भिंडी फ्राई बनाने के लिए मैंने यहाँ पर 500 ग्राम भिंडी को साफ अच्छे से धो लिया था और कपड़े पर फैला लिया और इसका अच्छे से पानी सुखा लिया। उसके बाद इस तरीके से सेम पीसेस में इसे कट कर लें। देखिए, ये ध्यान रखने की बात है कि हमारे सभी पीसेस जो हैं सेम हो। 5 से 6 हरी मिर्चों को इस तरीके से काट लिया है। हरी मिर्चें इसमें काफ़ी अच्छी लगती हैं। एक बड़ा प्याज लिया है, उसे भी मैंने रफली चॉप कर लिया है। 2 टेबलस्पून यहाँ पर जिंजर गार्लिक पेस्ट लिया है, 1 टेबलस्पून नमक है और हाफ टी स्पून यहाँ पर लिया है जीरा। सूखे मसालों में 1/4 टीस्पून हल्दी पाउडर है, 1 टीस्पून चिली पाउडर है और 1.5 टीस्पून यहाँ पर लिया है धनिया पाउडर। बहुत ही कम मसाले इसमें जाते हैं। और ये नींबू है, आप लास्ट में इसे निचोड़ कर सब्जी को एंजॉय कर सकते हैं। साथ ही यहाँ पर मैंने तेल लिया है, तो ज़रूरत के हिसाब से हम सब्जी में तेल ऐड कर देंगे। तो गैस की फ्लेम को ऑन करके इस पे मैंने रख दी है कढ़ाई और इस पे हम भिंडी को फ्राई करने के लिए ऑयल डाल देंगे। 2 टेबल स्पून समथिंग यहाँ पर मैंने तेल डाल दिया है और जैसे ही तेल गर्म होगा हम इसमें डाल देंगे ये भिंडी और इसे अच्छे से फ्राई कर लेंगे। यहाँ पर हमें ये चीज़ ध्यान रखनी है कि 90% हमारी भिंडी पक जाए। जो हमने नमक लिया था उसमें से आधा नमक, जो कि इस समय भिंडी में लग सकता है, उतना नमक हम इसमें अभी ऐड कर देंगे और अच्छे से इसे चला लेंगे। इसे ज़्यादा भी नहीं चलाना है क्योंकि ज़्यादा चलाने से भी भिंडी जो है हमारी चिपचिपी हो जाती है। तो एक तो ये trick है और एक trick वो जो हमने उसे धोकर कपड़े पर फैलाया था, पानी सूखने से भी भिंडी के चिपचिपी होने के चांसेस ख़त्म हो जाते हैं। फ्राई भिंडी को मैंने इस तरीके से बॉल में निकाल लिया है। अब फ्राइंग पैन को फिर से धोकर गैस पर रख देंगे और सब्जी के लिए इसमें तेल डालेंगे। तो 1 टेबल स्पून मैंने तेल इसमें डाल दिया है।
और जैसे ही ये गर्म हो गया, हम इसमें डाल देंगे जीरा। और जीरे के चटकने के बाद में जो प्याज हमने काट के रखे थे वो इसमें डाल देंगे। प्याज को ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, बस उसे ट्रांसपेरेंट करना है। और हमने इसमें हरी मिर्चें भी ऐड कर दी और इसे चला लेंगे जब तक कि हमारे प्याज जो हैं ट्रांसपेरेंट नहीं हो जाते। ये देखें ट्रांसपेरेंट हो गए हैं। अब हमें इसमें जिंजर गार्लिक पेस्ट को ऐड कर देना है। तो फटाफट से पेस्ट को ऐड कर दें और इसे अच्छे से चला लें। और यहाँ पर जिंजर गार्लिक पेस्ट को हमें थोड़ा सा लाइट ब्राउन करना होगा। देखें इस तरीके से चलाते जाएं और फटाफट से इसे ब्राउन कर लें। अभी लाइट ब्राउन हो गया है। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे मसाले को पकाने के लिए। और पानी डालते ही जो सूखे मसाले हमने लिए थे उन तीनों को एक साथ इसमें डाल देंगे और फटाफट से चला लेंगे। और इसे तब तक पकाएंगे जब तक कि हमारे जो मसाला है उसमें से जो ऑयल है वो सेपरेट नहीं हो जाता। बाकी का नमक भी देखें इस वक्त मैंने डाल दिया है। वो नमक जो हमने पहले डाला था वो भिंडी के अकॉर्डिंग था और ये मसाले के अकॉर्डिंग। कुछ देर बाद में ही देखें जो पूरा ऑयल था वो सेपरेट हो गया है। अब हम इसमें जो भिंडी हमने फ्राई करके रखी थी वो डाल देंगे और इसे अच्छे से चला लेंगे। देखिए 90% भिंडी तो हमारी पहले ही कुक हो चुकी है। अब 2 से 4 मिनट अगर हम इसको पका लेंगे तो ये 10% मसाले के साथ कुक हो जाएगी। बस इसे अच्छे से चला लें। आप चाहें तो नींबू इस वक्त भी ऐड कर सकते हैं और अगर नहीं तो आप लास्ट में जब खाएं तो नींबू ऐड कर लें। बस ये 3 से 4 मिनट पक गई है। अब हमारी भिंडी अच्छे से तैयार है, इसे हम सर्व कर लेते हैं। तो पहले मैं इसे छोटी सी कढ़ाई में डालती हूँ और उससे एक बाउल में इसे रखती हूँ खाने के लिए, क्योंकि साथ-साथ में मैं आपको चपाती बनाना ही बता रही हूँ कि किस तरीके से फुली फुली चपाती आप गैस पर बना सकते हैं, जो दिखने में एकदम ऐसी लगेगी जैसे कि आपने चूल्हे पर बनाई है। देखिए गोल गोल घुमा के इसे हर तरीके से सेक लें और ऊपर से इस पर लगाएं अच्छे से घी। बहुत ही अच्छा लग रहा है ना? तो आप फटाफट से इसे एंजॉय करें, बनाएं, लाइक करें। साथ ही आपके अपने चैनल Sona's Healthy Kitchen को सब्सक्राइब करें और दुआओं में याद रखें। Thank you.